तो हे गाइस, आप देख रहे हो अपने भाई का चैनल के एक्सटेक। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PUBG mobile lite के बारे में। और अगर आप G F X tool use करते हो PUBG mobile lite के लिए तो आपसे उसे यूज़ करना बंद कर दो। Gfx tool आपको डिलीट कर देना चाहिए। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, अभी मैं आगे चल के इस वीडियो में तो बता ही दूंगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर नए हो और सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लो और वो बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर देना, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं कि PUBG mobile lite के लिए आपको कोई भी G F X tool use नहीं करना चाहिए यार, वजह यही है कि PUBG mobile lite का जो ट्विटर पेज है ये ऑफिशियल ट्विटर पेज नहीं है। मैं पहले आपको बता रहा हूँ ये ऑफिशियल ट्विटर पेज नहीं है PUBG mobile lite का। लेकिन इस ट्विटर पेज पर जो भी कुछ भी पोस्ट होता है वो सब सही होता है। जैसे कि पबजी लाइट आना, तो इस ट्विटर पेज पर पहले ही आ चुका था कि पबजी लाइट पीसी में आने वाला है और सच्ची में आ चुका है। अब इसी ट्विटर पेज पर एक और चीज़ पोस्ट किया गया और इस पोस्ट में लिखा है कि अगर आप PUBG mobile lite के लिए G F X tool use करते हो या अपना PUBG mobile lite को मॉडिफाई करते हो या हैक करने की कोशिश करते हो तो आपका PUBG mobile lite का जो अकाउंट है वो हमेशा के लिए डिलीट हो सकता है। तो अब से अगर आप कोई भी G F X tool use कर रहे हो तो आपको यूज़ नहीं करना है, या हैक करने की कोशिश भी कर रहे हो तो आपको हैक नहीं करना है, वरना तो आपका PUBG mobile lite का अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो सकता है। तो आपसे आपको PUBG mobile lite के लिए कोई भी G F X tool use नहीं करना है, या उसे हैक करने की भी कोशिश नहीं करना है, या उसे मॉडिफाई भी करने की कोशिश नहीं करना है, ठीक है ना। अब आप सोचा होगा कि PUBG mobile lite का बहुत से Gfx tool तो यार मैंने ही आपको डाउनलोड करवाए हैं और यूज़ करना बताए हैं, तो यार मुझे पहले नहीं पता था कि इससे अकाउंट सस्पेंड हो सकते हैं, लेकिन जैसे ही मुझे पता चला तो मैंने वीडियो बना दी। अब से मैं आपको कोई भी Gfx tool नहीं बताऊंगा कि डाउनलोड करो और इसे यूज़ करो। तो आपसे मैं कोई भी आपको G F X tool recommended नहीं करूंगा। लेकिन मैं एक चीज़ बता दूं, अगर प्ले स्टोर पर कोई भी Gfx tool होता है वो ज़्यादातर सही होते हैं, उन्हें आप यूज़ कर सकते हो। जैसे कि ये वाला जो Gfx tool है इसे आप यूज़ कर सकते हो, इससे अकाउंट डिलीट नहीं होता है, सस्पेंड नहीं होता है, इनका भी कहना है और मैंने भी बहुत यूज़ किया है और सभी लोग इस Gfx tool को बहुत यूज़ करते हैं। और इसकी डाउनलोड भी आप जैसे कि देख सकते हो वन मिलियन से भी ज़्यादा है। तो ये Gfx tool एकदम सही है, आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो आप बस समझ लो कि प्ले स्टोर से अगर आप कोई भी G F X tool use कर रहे हो वो एकदम सही है। और यार कुछ तो इसमें प्ले स्टोर पर Gfx tool होते हैं वो तो वर्क ही नहीं करते हैं, तो कुछ सही होते हैं कुछ ख़राब होते हैं। लेकिन अगर आप प्ले स्टोर से बाहर डाउनलोड कर रहे हो, जैसे कि वेबसाइट से जाके G F X tool use कर रहे हो, तो वो Gfx tool अच्छे नहीं होते, उनको आपको डाउनलोड नहीं करना चाहिए। अब से मैं कभी भी आपको नहीं बताऊँगा कोई भी Gfx tool चलाओ बाहर जाके, मतलब कोई वेबसाइट से डाउनलोड करो ये वाला Gfx tool सही है। मैं बस प्ले स्टोर वाला ही आपको Gfx tool बताऊंगा।
और उस Gfx tool को मैं पहले खुद भी यूज़ करूंगा, तभी आपको बताऊंगा कि हाँ भाई इसे जाके डाउनलोड कर लो, ये Gfx tool सही है। क्योंकि क्या पता अगर हम लोग अपने मोबाइल फ़ोन में Gfx tool use कर रहे हैं और हम लोग का PUBG mobile lite का अकाउंट हमेशा के लिए सस्पेंड हो जाएगा तो हम लोग करेंगे क्या? क्योंकि हम लोग के मोबाइल फ़ोन में PUBG mobile तो चलता नहीं, हम लोग के मोबाइल फ़ोन में बस PUBG mobile lite चलता है। तो इसलिए हम लोग को अपना PUBG mobile lite का जो अकाउंट है उसे सस्पेंड होने से बचाना है। तो इस वीडियो को लाइक कर देना है, क्योंकि हो सकता है कि आप भी Gfx tool use कर रहे हो और आपको नहीं पता था कि हाँ Gfx tool से भी हमारा PUBG mobile lite का अकाउंट हमेशा के लिए सस्पेंड हो सकता है। तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना है, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि आपसे आपको Gfx tool use नहीं करना है, बस अच्छे Gfx tool ही यूज़ करने हैं। तो यार मैंने आपको बता दिया है कि Gfx tool आपको अच्छे वाले कहाँ पर मिल जाएंगे। तो प्ले स्टोर पर आपको अच्छे Gfx tool देखने को मिल जाएंगे, लेकिन PUBG mobile lite के लिए अभी प्ले स्टोर पर बहुत अच्छे Gfx tool नहीं है। लेकिन फ्यूचर में कभी भी अच्छे Gfx tool आएंगे PUBG mobile lite के लिए तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। तो वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और वो बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर दो, क्योंकि PUBG mobile lite के कल बहुत ढेर सारे अपडेट आने वाले हैं या आज भी आ सकते हैं, तो मैं उस पर वीडियो तो बना दूंगा। तो जैसे आप नोटिफिकेशन दबाए होगे तो मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको उसको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप मेरी कमाल की वीडियो को देख सकते होगे। तो जल्दी जाके सब्सक्राइब कर लो। तो मैं मिलता हूं आपसे एक और नए कमाल की वीडियो में।